स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो big breaking news, junior assistant और stenographer पदों पर बम्पर भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया है। शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी साथ ही साथ जारी हो गया है। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है कि कहां पर ये वैकेंसी आई हुई है और आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो कि ये वैकेंसी आई हुई है DSSSB में, जो कि आपकी Delhi subordinate service selection board है। और ये आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है कब से फिलअप करना स्टार्ट हो रहा है, तो ये 9 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और 7 फरवरी तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो 9 जनवरी से लेकर के 7 फरवरी के बीच में आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसी है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो कि junior assistant grade grade four number of vacancy देख सकते हो, अच्छी खासी वैकेंसी है। टोटल अनरिजर्व कैटेगरी में सात सौ अट्ठासी हैं और उसके बाद अलग अलग कैटेगरी मिला के टोटल सोलह सौ बहत्तर पोस्ट हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे। और बाकी बाकी यहाँ पे P W B D, ex service man, S P का भी देख सकते हो। वैसे ही आप देख सकते हो stenographer में भी, और यहाँ पे नेम ऑफ डिपार्टमेंट भी लिखा हुआ है। लोअर डिवीजन क्लर्क के साथ ही साथ जो आपकी क्लर्क कम टाइपिस्ट की भर्ती है वो भी है यहाँ पर। तो अच्छे खासे पदों पर ये भर्ती आप यहाँ पे देख सकते हो। जूनियर असिस्टेंट, उसके बाद junior assistant, junior junior stenographer English, junior assistant stenographer grade second, lower division clerk, junior assistant, मतलब अलग अलग डिपार्टमेंट में ये भर्ती आपको देखने को यहाँ पे मिल रही है कि अलग अलग डिपार्टमेंट भी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि नेम नेम ऑफ डिपार्टमेंट भी दिया हुआ है और यहाँ पे पे लेवल भी दिया हुआ है। और उसके बाद अगर हम टोटल वैकेंसी की बात कर लेते हैं कि टोटल वैकेंसी कितनी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल वैकेंसी आपकी दो हज़ार तीन सौ चौवन टोटल भर वैकेंसी हैं। और यहाँ पे आप अलग अलग कैटेगरी के और भी देख सकते हो। तो अच्छी खासी वैकेंसी हैं आपकी आई हुई हैं। तो इसका दोस्तों ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है आपका, जो डिटेल में जो नोटिफिकेशन आएगा वो कुछ दिनों बाद जारी होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। और ये आपका जो विज्ञापन है शॉर्ट नोटिस जारी हो गया है आपका, और अब आप आपको जो है विस्तृत विज्ञापन देखने को मिलेगा इसके बाद। और नौ जनवरी नौ जनवरी 2024 से आप आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद साथ ही साथ आपका सहायक अध्यापक नर्सरी के लिए भी विज्ञापन जारी हुई है हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कब से आवेदन शुरू हो रहा है। तो आवेदन वैसे ही आपका 9 जनवरी 2024 से 7 फरवरी 2024 के बीच में। और उसके बीच में अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि सहायक अध्यापक नर्सरी महिला, जो कि विभाग का नाम क्या है, दिल्ली नगर निगम, और यह शिक्षा निदेशालय और नई दिल्ली नगर पालिका परिषद में आई हुई हैं। तो यहाँ पे जो सहायक अध्यापक नर्सरी महिला में 512 अनारक्षित के लिए, और टोटल यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितनी हैं। तो कुल रिक्तियाँ आप यहाँ पे देख सकते हो चौदह सौ पचपन कुल रिक्तियाँ हैं, और दिव्यांग सहित यहाँ पे दिव्यांगों की सड़सठ है। तो अच्छी खासी वैकेंसी आपको यहाँ पे शिक्षक की भी देखने को मिल रही है, जिसमें आपका सहायक अध्यापक नर्सरी महिला, सहायक अध्यापक नर्सरी और साथ ही साथ सहायक अध्यापक नर्सरी अलग-अलग विभागों में है। तो ये दोस्तों और जो वैकेंसी है आपकी junior assistant stenographer, lower division clerk और साथ ही साथ आपकी ये अध्यापक के पदों पर।
तो सिलेबस के बारे में और आपके एग्ज़ाम डेट के बारे में और जो भी योग्यता है उन सब के बारे में हम जब आपका जो डिटेल से नोटिफिकेशन जारी होगा तब हम चर्चा कर लेंगे। तो ये कुछ जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया होगा तो दोस्तों लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी तो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।